को पहले ही पता है कि कंज्यूरिंग स्टोरी रियल लाइफ पे बेस्ड फिल्म है और इसके पहले और दूसरे पार्ट को काफ़ी ज़्यादा प्यार दिया गया, इसी की वजह से कंज्यूरिंग थ्री आया है। और सीधे बात कर लेते हैं स्टोरी प्लॉट के बारे में। तो दिखाया गया है कि ग्लेजल नाम की एक फैमिली रहती है जो कि एक नए घर में शिफ्ट होती है और उनकी फैमिली में चार लोग रहते हैं, जहां पे हस्बैंड वाइफ, बेटी डेबी और बेटे डेविड रहता है। डेबी का बॉयफ्रेंड रहता है जिसका नाम आर्ने जेंसन रहता है। जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि ग्लेजल फैमिली एक नए घर में शिफ्ट होती है। तो बता दें कि जहाँ पर ग्लेजल फैमिली शिफ्ट होती है वहां पर प्रेत आत्माओं का साया रहता है और कुछ टाइम बाद डेविड को ये आत्माएं सताने लगती हैं, ये आत्माएं दिखने लगती हैं और कुछ टाइम बाद डेविड की हरकतें धीरे धीरे बदलने लगती हैं जो कि काफी डरावनी भी होने लगती हैं। और आपको बता दें कि आर्ने और डेविल के बीच में कुछ बातें भी होती हैं जिसकी वजह से आर्ने की बॉडी को डेविल पोजेस कर लेता है और आर्ने कुछ ऐसी हरकतें कर बैठता है जिसकी वजह से उसकी लाइफ पूरी चेंज हो जाती है। आर्ने अपने लैंडलॉर्ड का मर्डर कर देता है जिसकी वजह से उस मर्डर का केस सारा आर्ने के ऊपर आ जाता है। और अब आपको बता दें कि ये मर्डर का केस काफी लाइमलाइट में आ जाता है, जो कि ये केस मीडिया से लेके पुलिस और कोर्ट तक भी पहुंच जाता है। और उसके बाद एंट्री होती है एड और लॉरेन की। केस को इन्वेस्टिगेट करने के दौरान भी एड और लॉरेन को कई सारी डिफिकल्टीज का सामना करना पड़ता है और बेहतरीन ट्विस्ट एंड टर्न्स भी आप लोग को देखने को मिलेंगे। और अब बात कर लेते हैं ड्रामा की। तो हालांकि आपको सुनने में तो ये स्टोरी काफी सिंपल लगेगी, लेकिन जिस तरह से इसको एग्जीक्यूट किया गया है वो वो काफी काबिल तारीफ है दोस्तों। हालांकि अगर आप मुझसे पूछेंगे कि कंज्यूरिंग थ्री किस तरह की लगी तो मैं बता दूं कि ये कंज्यूरिंग पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।